नमस्कार दोस्तों सेहत को दुरुस्त रखने के लिए दूद का सेवन बेहत फायदेमंद होता है ये शरीर में पोशक तत्वों की कमी को पूरा करते हैं बता दें, दूद केलशियम, प्रोटीन, विटामिन ए, के, डी और आई, फॉस्फोरस, मेगनीशियम, आयोडीन जैसे पोशक तत्वों का अच्छा स्रोत माना जाता है इसके नियमित सेवन से वजन कंट्रोल रहता है साथ ही मान स्पेशियों का विकास होता है लेकिन क्या आप दूद पीने का सही समय जानते हैं बता दें की, गलत तरह या गलत समय पर दूद पीने से आपको सेहत से जुही कई परेशानिया हो सकती है बता दें की, कई लोगों में समय दूद पीने के समय को लेकर कन्फ्यूजन रहती है दोस्तों खाने के कितनी देर बाद दूब पीना सही आयूरवेद में दूब को सेहत का खजाना माना गया है दोस्तों, एक्सपर्ट की माने तो खाना खाने के तुरंद बाद दूब पीने से बचना चाहिए इसके अलावा दूब पीने से तुरंट पहले खर्टी चीजें या फल, दही, नमकीन चीजों के भी सेवन से बचना चाहिए ऐसा करने से सेहत को नुकसान हो सकता है ऐसे में सवाल है कि खाना खाने के कितने समय बाद दूब पीना सही रहता है दोस्तों एक्सपर्ट के मताबिक खाना खाने के 40 मिनट बाद दूब पीना सेहत के लिए फायदेमन माना जाता है खाली पेट भी दूब पीने से बचें दोस्तों एक्सपर्ट के मताबिक खाली पेट दूब पीने से बचना चाहिए ऐसा करने से कबज और गैस की परेशानी हो सकती है बता दे की, डाइजेशन संबंधी लोगों को कुछ खाने के बाद ही दूद पीने की सलाह दी जाती है हालां की छोटे बच्चों के लिए ऐसा करना नुकसान दायक नहीं होता है वे किसी भी वक्त दूद पी सकते हैं ऐसा करने से उन्हें एनरजी मिलती है वहीं, बढ़ों को सुबह-सुबह दूद पीने से बचना चाहिए हलका गर्म दूद पीना फायदे मन्द दोस्तों, एक्सपर्ट के मताबिक वयसकों को रात में सोने से करीब एक घंटा पहले दूद पीना चाहिए बता दे की, इस पिया गया दूद डाइजेशन सिस्टम को दुरुस्त करता है यदि आप इस वक्त हलका गर्म दूद पीते हैं तो कई बीमारियों का खत्रा टल जाता है इसके अलावा दिन भर की थकान भी दूर हो जाती है और आपको अच्छी नींद आती है